तो बोकारो जिला के उतकरमि पूछ विद्दयाल में है और हमारे साथ इस विद्दयाले के प्रभारी रागीजी हैं। हमारे साथ इस विद्याले के SMC के अध्यक्ष चंद्रिकाजी हैं और ये विद्याले बोकारो जीले का एक बहुत उत्रिश्ट और माना हुआ विद्याले हैं यहां विद्याले में मैंने बहुत सी जोग अवलोकन किया बहुत सारे चीज़ों को देखकर हमने हम स्वंत प्रेरिख तो आज हमारे बीच अध्यक्ष जीली हैं और प्रवारी ओदय भी हैं जानना चाहेंगे एक अध्यक्ष के रूप में आपने ऐसा क्या किया कि विद्याल अध्यक्ष बनेंगे स्कूल में तो जो प्राइवेट इस्कूल होता है जो हम देखे अधी कांस मेरा अंदर भी भावना जागा है कि हम भी अपने स्कूल को उसी लेबल पर लेके जाएं और इसके लिए राभीर सार हमेशा सर्योग के मोटिवेट होते रहता था बात राभ पर साथ के समय में बच्चे लोगे खाना खाने के लिए बैठता था तो जमीर में हाली रखा हुआ और बारिस मिछे से पार हो रहा है बच्चा भी जा पता खाना खाने के समय सर्भी देखे हो हम लोग की देखते थे सर का भावना हुआ कि अगर यहां टैनिंग टेबल बन है तो बच्चा अगा पाइट ने भी है हम भी तहीं कर ली कि सर्भ बननेस को अच्छा रहागा लेकिन पैसा कहां साइगा त्या सर्भी इसका उपाय होगा पैसा को बैवस्ता होगा और हम लोगे दाइंग तो बहुत बहुत धन्यवाद आखका आज के डेट में हम लोग कि अच्छी वी विद्याले में जाते हैं किसी वी कोईभी जिला हो और यह कहते हैं कि SMC की बैठक में अध्ध्यक्ष बहुत मुश्किल से आते हैं बुलाना पड़ता है सभस्त भी नहीं आना चाहते हैं लेकिन आपने विद्याले के सहयोग से अपने सेल्फ मोटिवेट हो कै जो काम किया यह बिल्कुल ही सराहिया है और आपकी यह बात दूर दूर तरक कहुचनी चाहिए सभी अधर्चों को आप से पिरना लने की ज़रत है कि वो भी आप जैसे बने और इस तरह से अच्छे कामों को अंजाम दें हमारे भी ज़र्णे के परवारी रागीर जी है वह हमारी अच्छे मृत्र भी हैं और मेरा सुभागे कि आध मैं वो कारो जी आया हूं तो इनसे मिला इनके और चुट्टी के दी में भी अपने भी जाले को खोल कर हमारी परतिक्षा कर रहे हैं और रबुमन कभी किस से मिलना ह कि आपी आप से जाना का की आप 2012 से इड्याले में हैं 2013 कि याज इंट्याले में और 2012 से आप जो इड्याले में आज आप इड्याले में बहुत सारी चुनोतियां सी अच्छी बात इस चुनोतियों के बीच में ये थी, कि हर कोई चाहता था कि इस तूल अच्छा हो, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा था कि अच्छा करते हो, तो जब 2012 में तद्कालियु छेत्विशे च्छापदा विकाली तुरिमती परवला खेंजी दूरा वुजे परवार इसके बाद मैं स्काम में लगा, एक स्कूल का प्रोग्राम बनाया गया कि हमको ये ये करना है, और उसमें हम लोगों ने इतनी भी चीजों को अपने लक्ष में रखा, वो सब हम लोग करते गए, अभी भी कुछ बाकी हशेश है, लेकिन हम लोगों के जो प्रोग्राम था, वो सक्सेफुन रहा है इसलिए कि हमें अध्यक हमेशा अच्छा मिला, जैसे पहले डॉक्तर मुसा साथ से, जो के अभी उनका स्वरवास हो गया, उनका सयोग मिला, उसके बाद सुमेश सर के आने के बाद जो यहां है सुमेशी, ये तो आज भी विद्याले में उसी तरह से लगे हैं, समिती को गए वे कई जमाना हो गया है, लेकिन ये अध्यक, पुरू अध्यक के रूप में आज भी पर्तिजी में जाले आता है, तो इनके साथ जो मेरे काम का जो ट्यूनीं हुआ, वो बहुत अध्यूरस था, और इन्होंने पूरा समय भी दिया, और जैसे इनक कारेकाल समाथ हुआ, तो वो काया जाता है कि जिस सावराजी की उन्नती होती है, वहां युवराज भी एक सेख पैता होते हैं, तो जो काम भी अधूरा छोड़े थे, चंदरिका जी के आरेसे उसमें और चार जाम लग गया, इसलिकी सुमेश जी में एक हाई की बड़ा वि तो हम लोग जितना भी काम याँ किये हैं, जो भी सफलता मिलिया, वह टीम बर्कर से खता हैं, तो यह हम लोग मिले विद्यालय के प्रभारी से, विद्यालय के अधक्ष से, सबसे बड़ी बात है हम सब को सीख लेनी चाहिए, कि विद्यालय अगर अच्छा काम करना है, तो सबसे पहले विद्यालय के प्रभारी को डाइनमिक होना है, आज अगर हमारे सारे SMC, जो स्कूल मनेमन कमिटी के सब्रस हैं, अधक्ष हैं, वो भी कहीं हैं से मोटिवेट होते हैं, और बच्चे, गर्णस भी मोटिवेट होते हैं, यह और भी आश्चल कभी से, खुशी के स साथ में, तो दोनों अधक्ष को, पुरवारी मोटे को बहुत बहुत धनवाद, सबसे जो हमारे उंको भी बहुत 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 धनवाद, सबसे बढ़ होते हैं, तो इहां पर आकर मैंने खास चीज क्या रेखा, कि टीम बर्क ऐसे होता है, एक प्रभारी सभी लोगों से इसे काम ले सकता है, मोटिवेट कर जो को बहुत बहुत हम इसकी काम लेने का, साथ ही मैंने कुछ इन्रवेटिव छीजें देखी, खासकर मैंने अमद्यों म kindergarten लोग्पोस्ट में भभाए, सब εκक्रों में बनाया है, सब बं यह सब वाल पिक में उसको अस्थान भी मिला है तो बहुत सारी अच्छी याद है और संसंद्रण लेकर मैं यहां से जा रहा हूं और कोसिज करूंगा कि यह हर विद्याले में हो आज मुझे बहुत खूशी हुई बोकारों आके मैं सराइकला से आया हूं तरूर उनकमार सिंग हुआ और बहु इसके लिए पूरी पीजिए अमलावाद में कार्याले करें हैं हमारे वीच प्रभारी रागीर जी है अध्यच जी है और पूर्व अध्यच जी भी उसी ततपरता उसी रूची के साथ विद्याले आते हैं जिस समय वाध्यक्ष भाते हैं और सबसे खासियत बढ़ीं की यह है कि विद्याले सिर्फ आते ही नहीं है बलकि इहां के जो स्टाफ की कमी के कारण अगर कोई वार्ग बाधित है तो वहां जाके कर्षा भी लेते हैं और सबसे बड़ी बात है कि किसी भी कर्षा में इनको भेल दिया जाए उस कर्षा को बहुत ही सुमशी पूर्ण से बच् है और अच्छा सिंसी प्रिणा अपो कहां से होगाँ घिए अथा दर जगार टायम दिने से अच्छा है अपने इस्कूल में अच्छे की बच्चे की लिए तो बहुत अच्छा में आखे है और सिउकलिन को बढ़ाने के लिए कि हमारा कोई जोगदान नी है सिर्भ वोसला है गार्डन में काम करें या स्कूल में पढ़ाएं या किसी परकार हो मैं कुछ न कुछ जोगदान देते लिए अगर है आप मेरी तो तो मेरी स्कूला को तो यह थे सुमेशी और सुमेशी ने कहा कि हम अपना वक्त जो बरवाद क क्या करते हैं क्यों कोना हम अपना समय बच्चों के विकास के लिए झाधार के लिए अगर गार्जन्स तरह के वुगए अगर हमारे समीठी के सदस्त तरह के सुमेश ची जैसे लोग, यहां के समीती के जैसे लोग, यहां के प्रवारी का मोटिवेशन अगर हो, तो निश्चीत रूप से जहरकन का हर स्कूल अच्छा करेगा। प्रवारी जैस, रूल आज यहां के जब हजा हो, यहां का दिर प्रवारी के ज्राट रसे शोप .